दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज़ में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, ओ my God, narendra modi फिर से प्रधानमंत्री बनने की खबर से घबराया पूरा पाकिस्तान, बदलेगा कश्मीर का मुद्दा, होगा भयंकर युद्ध। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के सारे चरणों के चुनाव हो चुके हैं, अब बस तेईस मई को नतीजे आने वाला है। एग्जिट पोल के आंकड़े देखें तो नरेंद्र मोदी फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे। इससे पड़ोसी देश पाकिस्तान घबराया हुआ है और उसको तगड़ा झटका लगा। नरेंद्र मोदी फिर से प्रधानमंत्री बनने वाली खबर से पाकिस्तान के चैनलों में हड़कंप मच गया है। ये बार बार महंगाई, भ्रष्टाचार, विकास, रक्षा, सुरक्षा पर लड़ाई तो कर रहे हैं, जबकि पुलवामा और बालाकोट के हुए हमले में अभिनंदन का मुद्दा पर भी बहस करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि भाजपा ने फिर से सरकार बनाने के कारण जम्मू कश्मीर में धारा दो सौ सत्तर और पैंतीस ए हटाने के बात कर रही है। इससे जम्मू कश्मीर के माहौल बड़ी तेजी से बदलने वाला है और इसका असर पाकिस्तान पर भी पड़ेगा। पाकिस्तानी मीडिया ने माना है कि फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे तो यह कश्मीर से जुड़े धारा को छेड़छाड़ करेंगे और खून खराबे की स्थिति जरूर पैदा होगी। पाकिस्तान के विशेषज्ञों ने यह बात कही कि सत्तर साल में अभी तक पहली बार ऐसा चुनाव देखने को मिला जिसके नतीजे देखने के बाद पाकिस्तान सोच रहा है। इस चुनाव का विश्लेषण महत्व दोनों देशों के रहेगा। पाकिस्तान ने मान लिया है कि ऐसे हालात में युद्ध के माहौल बन जाएंगे। नरेंद्र मोदी पांच साल के लिए फिर से प्रधानमंत्री बन जाएं तो देश की तरक्की की राह पर पहुंच जाएंगे और कश्मीर मसले को ठीक हो जाएगा। आपको बता दें कि पाकिस्तानी मीडिया ने यह भी दावा किया है कि मोदी के सत्ता में आने से भारत का विकास तो होगा, जबकि कश्मीर में सकारात्मक पहल की जाएगी और कश्मीर के प्रति कोई हल जरूर निकलेगा। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों कांग्रेस विधायक बिकाऊ नहीं है, मिल रहे हैं पच्चीस करोड़ रुपए तक के ऑफर। जी हां दोस्तों, मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार पर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं, जिसको लेकर के एमपी सीएम कमलनाथ का कहना है कि बीजेपी के जरिए उनके विधायकों को खरीदने की कोशिश की जा रही है। कमलनाथ का कहना है कि मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के विधायकों को तोड़ने के लिए करोड़ों रुपए की ऑफर पेश कर रही है। लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल में बीजेपी की बहुमत से जीत के अनुमान ने मध्य प्रदेश की सियासत गरमाया हुआ है। दो हज़ार अठारह में हुए विधानसभा चुनाव में कुछ ही सीटों में अंतर से सत्ता पाने में चुकी बीजेपी अब फिर से सियासत कसरत में जुटी हुई है। राज्य में सत्ता के लिए नए समीकरण उभारने के संकेत मिल रहे हैं। एग्जिट पोल के नतीजे के उत्साह बीजेपी ने जहां फ्लोर स्टेट की मांग कर रहे हैं, तो वहीं सीएम कमलनाथ ने अपने विधायकों को बीजेपी से ऑफर मिलने के बाद कहकर के हार्स ट्रेडिंग का आरोप लगाया है। आपको बता दें कि कमलनाथ ने आरोप लगाया है कि बीजेपी ने कांग्रेस के विधायकों को दस से पच्चीस करोड़ रुपए तक का लालच दे रही है। कमलनाथ का कहना है कि उन्होंने अपने विधायकों के साथ मीटिंग की है। वहीं दस विधायक ने कहा है कि उनके पास इस तरीके के कॉल आ रहे हैं कि आप हमारे साथ आ जाइए और हम आपको दस से पच्चीस करोड़ रुपए देंगे। कमलनाथ का कहना है कि विधायकों को मंत्री पद का लालच देकर के भी उनको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव प्रचार की तुलना तीर्थ यात्रा से की है। कहा जनता ने लड़ा यह चुनाव। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव प्रचार के अभियान की तुलना तीर्थ यात्रा से करते हुए कहा है कि ऐसा दृष्टिगोचर हुआ जैसे जनता ने पुनर्जागरण और पुनरुत्थान के अभियान में योगदान देने के लिए कृत संकल्पित थी। उन्होंने कहा कि यह चुनाव केवल पार्टी ने नहीं बल्कि जनता ने भी लड़ा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह टिप्पणी भाजपा मुख्यालय में आयोजित अपने मंत्री परिषद के सदस्यों के लिए आयोजित स्वागत एवं आभार मिलन समारोह में की है। बैठक के बाद केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंत्रियों को पिछले पांच वर्ष में उनके कामकाज एवं सरकार की कल्याण योजनाओं को जमीन तक उतरने के लिए एक टीम की तरह काम करने के लिए आभार प्रकट किया है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि मैंने कई चुनाव देखे हैं, लेकिन यह चुनाव राजनीतिक से परे है। इस चुनाव में जनता तमाम हर तरीके के दीवार को लांघ करके चुनाव लड़ी है। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मैंने कई विधानसभा चुनाव और पिछले कई लोकसभा चुनाव के प्रचार अभियान में हिस्सा लिया है। इस दौरान देश भर का दौरा किया। इस बार चुनाव प्रचार मुझे ऐसा लगा जैसे कि तीर्थ यात्रा हो। उन्होंने राष्ट्र निर्माण के लिए राजा के एकजुट होने पर काम करने के लिए जोर दिया। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भाजपा अध्यक्ष अमित शाह ने ट्वीट करके कहा है कि मैंने टीम मोदी सरकार को पिछले पांच वर्षों के दौरान उनके कठिन परिश्रम और उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि हम नए भारत के लिए नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में इस गति को बनाए रखेंगे। लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल में राज्य के बहुमत मिलने के पूर्वानुमान के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मंत्री परिषदों के सदस्यों के यह मुलाकात की है। दोस्तों, इसरो ने किया सीसे टू बी उपग्रह का सफल प्रक्षेपण, आपदा राहत काम और सुरक्षा बलों को मिलेगी मदद। जी हां दोस्तों, अंतरिक्ष में भारत की एक और बड़ी कामयाबी मिली है। इसरो ने श्रीहरिकोटा से सीसे टू बी सैटेलाइट का सफल प्रक्षेपण किया है। इस प्रक्षेपण के बाद अब ये सैटेलाइट हर मौसम में बादलों में मौजूद सही तस्वीर ले सकता है। मतलब ये कि भी खुफिया गतिविधियों को इसरो काफी मदद मिलेगी। ये प्रक्षेपण P S L V C forty six rocket से किया गया है। ये चौथा सीसेट सैटेलाइट है। इसरो ने ये सीसेट टू बी सैटेलाइट आज सुबह साढ़े पांच बजे लॉन्च किया है। आपको बता दें कि इससे क्या मदद मिलेगी। दोस्तों, आपदा राहत काम और सुरक्षा बलों में इसकी मदद मिलेगी। यह सैटेलाइट हर मौसम में बादलों के पार से तस्वीर जारी कर सकता है। खोजी तस्वीरों और गतिविधियों को निगरानी से यह सैटेलाइट मददगार होगा। यह उपग्रह 555 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है। सीसेट टू बी लगभग सात साल बाद भारतीय रडार इमेजिंग उपग्रह की सीरीज में सीसेट टू बी लॉन्च हुई है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, देश को सरकार चुनने दिया जाए, हम बीच में नहीं आ सकते हैं। जी हां दोस्तों, तेईस मई को लोकसभा चुनाव की मतगणना में वीवीपैट से मिलान करने वाली तमाम पर्चियों जो कि सौ फीसदी का मिलान ईवीएम से कराने की मांग वाली याचिका को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भारत को अपना सरकार चुनने दिया जाए, हम बीच में नहीं आ सकते हैं। न्यायमूर्ति अशोक मिश्र और न्यायमूर्ति आर एस शाह की अवकाश पीठाधीन ने कहा है कि चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पीठ पहले ही इस मामले की सुनवाई कर चुकी है। ऐसे में याचिका पर विचार करने का कोई मतलब ही नहीं होता है। हम बार बार एक ही याचिका पर विचार नहीं कर सकते हैं। पीठ के याचिकाकर्ता टेक ऑफ ऑन ने कहा है कि आप विंग डाल रहे हैं। पीठ ने कहा है कि कितने प्रतिशत द्वारा सरकार चुना जाता है और हम इसके रास्ते में नहीं आ सकते हैं। आपको बता दें कि देश को अपना सरकार चुनने दिया जाए। याचिका के दावा किया था कि ईवीएम के डिजाइन में कुछ खामियां हैं, लिहाजा वीवीपैट से निकलने वाली तमाम सौ फीसदी पर्चियों का मिलान ईवीएम से किया जाना चाहिए। याचिकाकर्ता संगठन की ओर से पेश वकील ने इस मामले पर उल्लेखनीय कहा है कि जल्द सुनवाई की मांग की गई थी, लेकिन पीठ इस याचिका पर विचार करने के पक्ष में नहीं है, लेकिन वकील बार बार कहने पर अदालत के याचिका को खारिज कर दिया है। आपको बता दें कि 7 मई को सुप्रीम कोर्ट ने आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू समेत 21 विपक्षी दलों के नेताओं द्वारा वीवीपैट से निकलने वाली पर्चियों में से कम से कम 25 फीसदी पर्चियों का मिलान ईवीएम से कराने की मांग को खारिज कर दिया था। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने हर विधानसभा क्षेत्र में पाँच वीवीपैट से निकलने वाली पर्चियों का मिलान ईवीएम से कराने की मांग को आदेश दे दिया था। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सीबीआई ने आय से अधिक संपत्ति मामले में मुलायम सिंह और अखिलेश यादव को दी क्लीन चिट, नहीं मिले पर्याप्त सबूत। जी हाँ दोस्तों, सीबीआई ने उच्चतम न्यायालय को जानकारी दी है कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और सपा नेता मुलायम सिंह यादव और उनके परिजनों को 2013 में आय से अधिक संपत्ति के मामले में क्लीन चिट दी गई है, क्योंकि आरोप के संबंध में पर्याप्त साक्ष्य सामने नहीं आ सके हैं। एजेंसी ने शीर्ष अदालत के सामने दायर हलफनामे में कहा है कि पहली नजर में यादव, उनके बेटे अखिलेश यादव तथा प्रतीक तथा बहू डिंपल यादव के खिलाफ संज्ञान अपराध का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। उच्चतम न्यायालय ने 25 मार्च को सीबीआई को कथित आय से अधिक मामले में जांच करने की स्थिति से अवगत कराने को कहा था। सीबीआई प्रवक्ता नितिन वाडकर ने कहा है कि सीबीआई ने इस मामले के संबंध में इस साल अदालत में याचिका दायर में उच्च न्यायालय में 10 मई को मामले की स्थिति को दायरा किया था। जांच एजेंसी ने हलफनामे में कहा है कि उच्चतम न्यायालय ने 30 दिसंबर 2012 को आदेश दिया था। निर्देशों के अनुरूप शुरुआती जांच 7 अगस्त 2013 को बंद कर दी गई थी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, संयुक्त राष्ट्र ने भारत का विकास दर अनुमान घटाया। जी हां दोस्तों, बुनियादी ढांचे की कमी की चुनौती के कारण 2019 और 20 में भारत के विकास दर के अनुमान में कमी आई है। संयुक्त राष्ट्र ने एक रिपोर्ट में बताया है कि मजबूत घरेलू उत्पाद और निवेश में 2019 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 7.0 फीसदी और 2020 में 7.1 फीसदी रहने का अनुमान है। रिपोर्ट के अनुसार 2018 में आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव दो फीसदी रही थी। संयुक्त राष्ट्र ने यह अनुमान इस साल जनवरी में के अनुमान में कमी बताई है। उस समय यूएन में 2019 और 20 में आर्थिक वृद्धि दर सात दशमलव छह और सात दशमलव चार फीसदी रहने की संभावना जताई गई है। इससे पहले आरबीआई ने भी अल नीनो के प्रभाव और वैश्विक चुनाव के कारण 2019 और 20 का विकास दर का अनुमान सात दशमलव चार फीसदी से घटा करके सात दशमलव दो फीसदी कर दिया। यूएन ने चीन की विकास दर 2018 में छह दशमलव छह फीसदी से घटा करके 2019 में छह दशमलव नौ फीसदी और 2020 में छह दशमलव दो फीसदी करने का अनुमान जताया है। वहीं वैश्विक दर 2019 में दो दशमलव सात फीसदी और 2020 में दो दशमलव नौ फीसदी रहने का अनुमान है। इस पर चीन अमेरिका व्यापार तनाव के अलावा जलवायु परिवर्तन का भी असर दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, क्या अपनी ही सैन्य गलती का शिकार हुआ एम आई सत्रह हेलीकॉप्टर? जी हाँ दोस्तों, इस साल 27 फरवरी को पाकिस्तानी वायुसेना के साथ टकराव के बीच वडगांव में भारतीय सेना का एम आई सत्रह हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। इसमें से छह एयरमैन की मृत्यु हो गई थी। ऐसी आशंका जताई गई थी कि गलती से हुए सैन्य हमले में एम आई सत्रह हेलीकॉप्टर निशाना बनाया गया था। इसकी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी तेज होने के बीच श्रीनगर वायुसेना अड्डे पर एयर ऑफिसर कमांडर का तबादला कर दिया गया है। हालांकि सूत्र का कहना है कि इस तबादले के कारण कुछ और भी हो सकता है। अधिकारी सूत्रों का कहना है कि इस हादसे के लिए जिम्मेदार अधिकारियों को सैन्य कानून के प्रावधानों के तहत साक्ष्य सच मिलेंगे।
सूत्र का यहां तक कहना है कि इस हादसे की निष्पक्ष जांच सुनिश्चित कराने के लिए इस राजनीतिक वायुसेना अड्डे के वरिष्ठतम अधिकारी को हटा दिया गया था। इस मामले की जांच अभी पूरा नहीं हुआ है। घटना में विमान के सवार छह एयरमैन की मृत्यु हो गई थी। आपको बता दें कि इस साल 24 फरवरी को पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान और भारत के बीच तनाव काफी बढ़ी है, जिसके बाद भारत में एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया था। 26 फरवरी को भारत ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी प्रशिक्षण शिविर पर हमला किया था। वहीं इसके बाद 27 फरवरी को पाकिस्तानी वायुसेना ने विमान भारतीय सीमा में घुसाए। जब भारतीय विमान पाकिस्तान के विमानों को खदेड़ने में लगे, तभी एम आई सत्रह हेलीकॉप्टर वडगांव में हादसे का शिकार हो गया था।